नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। Doctor Saheb के इस एपिसोड में हम बालों से जुड़ी एक ऐसी समस्या लेकर बैठे हैं जिसका समाधान पाने के लिए आप सभी ने लंबे वक्त तक इंतज़ार किया है। गूगल पर अजीबोगरीब आर्टिकल पढ़े और अपने बालों के साथ हर तरीके का एक्सपेरिमेंट करके देख लिया है, लेकिन इलाज आपको आज इस एपिसोड में मिलने वाला है। बात होगी आज बालों में डैंड्रफ की और इस डैंड्रफ से बाल कितने ख़राब होते हैं, इस डैंड्रफ से बाल को कैसे बचाया जा सकता है, इन सारे विषयों पर और सवालों के जवाब देने के लिए मेरे साथ इस वक्त बैठी हैं Dr. Richa Thakur, जो कि बिहार के काफ़ी जानी मानी Skin Specialist है। बालों से जुड़े भी जितनी समस्याएं होती हैं उनके हल डॉक्टर साहिबा के पास ही मिलते हैं। सबसे पहले मैम नमस्कार, स्वागत है आपका। सबसे पहली चीज़ मैम, मैं दर्शकों के लिए यही जानना चाहूँगी, बड़ा रोचक एक सवाल आता है कि डैंड्रफ आखिरकार बालों में होते ही क्यों हैं?
डैंड्रफ जिसे हम सेबोरोइक डर्मेटाइटिस कहते हैं, ये एक फंगल इन्फेक्शन है जो फंगस के ग्रोथ के कारण होता है। तो इसे अवॉइड करने के लिए हम बालों में तेल लगाना कम करना चाहिए और इसमें सीजनल वेरिएशन होता है, जैसे ये विंटर्स में ज़्यादा बढ़ते हैं और ये क्रॉनिक रेकरिंग कंडीशन है, जैसे ये ठीक हो जाते हैं पर फिर वापस आते हैं।
जी मैम, अक्सर ये डैंड्रफ को लेकर कहा जाता है कि जिसका सर ड्राई रहता है, ज़्यादा स्कैल्प ड्राई रहता है, वहाँ पर डैंड्रफ फंगल इन्फेक्शन की तरह निकल कर आते हैं और ऐसे में ऑयलिंग को ही सोल्यूशन बताया जाता है। और आप कह रही हैं कि तेल लगाना ही गलत है, तो दर्शक अब इसका जवाब ज़रूर जानना चाहेंगे।
ऑयलिंग के कारण ही डैंड्रफ आते हैं, क्योंकि ये जो फंगस है उसको जितना ऑयल मिलता है वो वहाँ ग्रो करता है। इसलिए ये जो भ्रांति है कि हमें जितना ज़्यादा हम तेल लगाएंगे तो डैंड्रफ कम होगा, तेल से बस हमारा वो जो फ्लेक्स होता है वो मास्क होता है, पर फंगस और ग्रो करते रहता है। तो मैं अपने सारे पेशेंट्स को बताती हूँ, सबसे पहले तेल लगाना बंद करना है, तेल बस शैम्पू करने से हाफ एन आवर पहले लगाना है और तभी डैंड्रफ से आप परमानेंट छुटकारा पा सकते हैं।
मैम, मैं ये चीज़ भी जानना चाहूँगी कि अगर किसी के सर में डैंड्रफ हो गए हैं, ठंड के सीज़न में तो ख़ास तौर पर ज़्यादा ही होते हैं, तो वो उसके बालों को किस तरीके से नुकसान पहुंचा सकते हैं?
जब भी आपके सर पे डैंड्रफ होंगे तो आपके बालों में फंगस का ग्रोथ होगा, जिसके कारण हेयर फॉल ज़्यादा होगा। और बहुत बार पेशेंट्स हमारे पास हेयर फॉल का कंप्लेन लेके आते हैं और जब हम इन्वेस्टिगेट करते हैं, हिस्ट्री लेते हैं, तो पता चलता है अंडरलाइंग कॉज डैंड्रफ है या और कुछ स्कैल्प के एक्जिमा भी होते हैं जिसके कारण डैंड्रफ आपको डैंड्रफ जैसा दिखेगा पर वो एक एक्जिमा भी होता है।
जी अभी जैसा कि मैंने अपने एक सवाल में कहा ही कि ठंड के दिनों में डैंड्रफ जो है वो ज़्यादा हो जाते हैं, तो ऐसा क्यों होता है?
ठंड के टाइम ज़्यादातर हम हेड बाथ्स कम लेते हैं, शैम्पू का इस्तेमाल कम से कम करते हैं, वीक में ज़्यादातर लोग एक बार ही शैम्पू करते हैं। ये एक one of the important factor होता है ठंड के कारण ही।
जी अब मैम एक ज़रूरी चीज़ मैं यहाँ ये भी जानना चाहूँगी कि अगर लोग डैंड्रफ की समस्या लेकर आप तक पहुँचते हैं तो उसका इलाज किस तरीके से किया जाता है?
डैंड्रफ की समस्या में पहले तो हमें देखना होता है कि डैंड्रफ किस तरह की है। अगर थिन फ्लेक्स है तो वो सेबोरोइक डर्मेटाइटिस है, अगर वाइट बड़े बड़े फ्लेक्स है तो वो स्कैल्प सोरियासिस है। तो पहले तो हमें अपना डायग्नोसिस डिफ्रेंशिएट करना है, फिर जो बीमारी है उसके हिसाब से हमें anti anti fungal along with steroidal lotion देना होता है और ये काफ़ी लंबे टाइम देना होता है जिससे पेशेंट ठीक हो जाए।
जी। मार्केट में बहुत तरीके के Anti-Dandruff Shampoo आते हैं, हर एक प्रोडक्ट में Anti-Dandruff, Anti-Dandruff लिख दिया जाता है, तो ये प्रोडक्ट्स क्या वाकई कारगर साबित होते हैं या फिर ये बालों को और ज़्यादा बर्बाद कर सकते हैं?
बेहतर रहता है जब भी डैंड्रफ की समस्या हो तो आप Dermatologist या ट्राइकोलॉजिस्ट से दिखा के ही उसको फॉलो करें। मार्केट में बहुत सारे प्रोडक्ट्स अवेलेबल है जो आपके बाल को नुकसान भी कर सकता है।
जी। अब एक आखिरी सवाल मैं यही पूछना चाहूँगी कि क्या डैंड्रफ के लिए होम रेमेडीज़ हैं कोई?
डैंड्रफ के लिए होम रेमेडीज़ नहीं है, पर पेशेंट्स आके बताते हैं कि मैंने नींबू लगाया उससे फ़ायदा हुआ, तो जनरली हम लोग यही बोलते हैं अगर आपको फ़ायदा हो रहा है तो आप कंटिन्यू कर सकते हैं, वो कोई नुकसान नहीं करता है।
जी। उम्मीद करती हूँ कि डॉक्टर साहिबा ने जो कुछ कहा है आपने वो सारी बातें ठीक तरीके से सुनी और समझी होगी और ये भी समझ पाए होंगे कि डैंड्रफ का इलाज किस तरीके से किया जाता है। इसी के साथ बहुत जल्द मुलाकात होगी Doctor Saheb के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन में आकर आप हमें ये भी बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके क्या सवाल हैं और अगर आप चाहें तो अपनी समस्या हमें मेल पर भी भेज सकते हैं। धन्यवाद।